Hello Friends, मैं हूं Jyoti Singh और आप देख रहे हैं Success Path. आज की इस वीडियो में हम quantity surveying एंड valuation के ऊपर बात करेंगे। quantity surveying एंड valuation हमारा क्या होता है तो इसको हम देखेंगे डिटेल में। तो यहाँ पर जो quantity surveying एंड valuation है ये हमारा पॉलिटेक्निक Civil Engineering के सिक्स सेमेस्टर का सब्जेक्ट है। इसको हम पहले Estimating कॉस्टिंग एंड valuation के नाम से जानते थे। शॉर्ट में अगर हम बात करें तो ECV के नाम से इस सब्जेक्ट को हम पढ़ते थे। तो अगर आपके पास न्यू बुक नहीं है तो आप पुरानी book estimating costing and valuation से इस सब्जेक्ट को कंप्लीट कर सकते हैं। Syllabus को ध्यान में रखिए, जितने भी टॉपिक Syllabus में दिए गए हैं उस उस टॉपिक को आप इस बुक में सर्च करके जहाँ कहीं भी मिले आप उसको कंप्लीट कर सकते हैं। तो इसको हम पूरा डिटेल देखेंगे। आज हम फर्स्ट चैप्टर देखने वाले हैं Introduction का। Introduction में जो भी टॉपिक आपके दिए गए हैं उसको हम कंप्लीट करेंगे। फर्स्ट चैप्टर में जो आपका Introduction है उसमें केवल हमको थ्योरी पढ़ना है, दो टॉपिक पढ़ने हैं। उसके बाद से जो सेकंड चैप्टर आपका स्टार्ट होगा, सेकंड चैप्टर से हमारे टेक्निकल टर्म स्टार्ट हो जाएंगे और जो भी Estimating का वर्क है उसको हम वहाँ से सीखना स्टार्ट करेंगे। तो अभी हम केवल देखेंगे Introduction के बारे में। तो यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। यदि आपने डीएसएस के लेक्चर अभी तक नहीं देखे हैं तो डीएसएस की प्लेलिस्ट बनी हुई है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप जाके सभी वीडियोस देख सकते हैं। तो चलिए हम बात करते हैं quantity surveying एंड valuation की। तो सबसे पहले हम इस सब्जेक्ट को समझ लेते हैं कि ये सब्जेक्ट क्या है, इसमें हमको क्या क्या टॉपिक पढ़ने हैं और इसका कितना इंपॉर्टेंस है एक Civil Engineering के क्षेत्र में। तो देखिए, quantity surveying एंड valuation की अगर हम बात करें तो इसमें सबसे पहले हम समझेंगे कि क्वांटिटी क्या होता है, सर्वेइंग क्या होता है और हमारा valuation क्या होता है। तो अगर हम क्वांटिटी की बात करें तो क्वांटिटी का मतलब आपका होता है मात्रा या परिमाण से। किसी भी वस्तु की जो मात्रा होती है, परिमाण होता है, कोई भी आइटम्स होती है तो उनसे होता है इसका क्वांटिटी का मतलब। अगर हम वैल्यू सर्वेइंग की बात करें तो सर्वेइंग का मतलब आपका होता है मेजरिंग से, यानी कि मापन से। सर्वेइंग का मतलब जो मेजरिंग होता है उस कैसे होता है कि सर्वेइंग जब भी हम करते हैं, पिछले सेमेस्टर में आप पढ़ चुके हैं इसके बारे में, तो सर्वेइंग में हम फील्ड में जाके डेटा को कलेक्ट करते हैं, मेजर करके हम डेटा को कलेक्ट करते हैं। इसीलिए जो सर्वेइंग का मेन मतलब होता है वो मेजरिंग से होता है, मापन से होता है। हमारा डेटा कलेक्ट करने के बाद हम अपने आगे के प्रोसेस को कंप्लीट करते हैं। अगर हम valuation की बात करें तो valuation में आपका मूल्य मूल्यांकन, इसको हम बोलते हैं valuation को, कि किसी भी संपत्ति का मूल्यांकन करना, जैसे वर्तमान समय में उस संपत्ति का क्या मूल्य होगा, उसका मूल्य को निर्धारण करना हमारा कहलाता है मूल्यांकन। अगर हम एग्जाम्पल के तौर पे बात करें तो कोई भी आपका मकान है, कोई भी आपका शॉप है, कोई भी फैक्ट्री है, तो उसका वर्तमान समय में क्या मूल्य होगा, तो उस मूल्य को निर्धारण करना हमारा मूल्यांकन कहलाता है। अगर हम सम, समझना चाहें तो यहाँ से हम समझ सकते हैं कि कोई भी मकान अगर आप रेंट पे ले रहे हैं तो आज के डेट में उसका क्या मूल्य है, अगर एक साल बाद कोई उसे रेंट पे लेने के लिए आता है तो उसका क्या मूल्य होगा, अलग अलग होंगे। तो वर्तमान समय में जो उसका मूल्य होगा, जो उसके मूल्य का निर्धारण होगा वही हमारा कहलाएगा मूल्यांकन। तो यहाँ से आपको क्लियर हो गया होगा कि quantity surveying एंड valuation का क्या मतलब है।
अगर हम quantity surveying को साथ में देखें तो जब भी हम किसी भी ऐसे आइटम से जिनकी क्वांटिटी का सर्वे कर रहे हैं, सर्वे करके उनकी क्वांटिटी के बारे में पता कर रहे हैं, तो ये प्रोसेस हमारा quantity surveying कहलाता है। अगर हम एग्जांपल की बात करें तो जो भी आपकी जनगणना होती है उसमें सर्वे किया जाता है, सर्वे करके और पूरी जनसंख्या का पता लगाया जाता है कि कितनी जनसंख्या है। तो उसमें क्या जनसंख्या क्या है, क्वांटिटी है, और सर्वे करके हम इस क्वांटिटी को पता लगा रहे हैं, तो ये हमारा जो प्रोसेस होगा वो हमारा quantity surveying कहलाएगा। तो ये हो गया हमारा quantity surveying and valuation. Next जो हमारा चैप्टर है Introduction का, उसको हम देख लेते हैं। Introduction में आपको दो टॉपिक पढ़ने हैं, एक तो हमारा है introduction to quantity surveying and its importance और दूसरा हमारा है ड्यूटीज ऑफ quantity surveyor. तो इस टॉपिक को इस टॉपिक को पढ़ने से पहले हम बात कर लेते हैं कि ये जो सब्जेक्ट है ये कितना इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। तो अगर हम एक जूनियर इंजीनियर की बात करें तो एक जूनियर इंजीनियर को दो वर्क करने होते हैं, एक तो हमारा सर्वेइंग का और दूसरा हमारा होता है Estimating का। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है, ये दोनों वर्क आपको आने चाहिए। और कहीं पर भी आप रहेंगे अगर ये दोनों वर्क आते हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा, बहुत अच्छे से कोई भी वर्क आप कर पाएंगे। तो सर्वेइंग तो आप पहले पढ़ चुके हैं, लेकिन Estimating अभी पढ़ने जा रहे हैं तो उसको हम अच्छे से कंप्लीट करेंगे। तो Estimating बहुत ज़रूरी है आना एक सिविल इंजीनियर को जो जूनियर इंजीनियर होता है। तो चलिए हम देख लेते हैं कि Introduction क्या होता है quantity surveying का और इसकी इंपॉर्टेंस क्या है और ड्यूटीज़ क्या होती है क्वांटिटी सर्वेयर की। अगर सर्वेयर और सर्वेइंग में डिफरेंस की हम बात करें तो जो भी पर्सन सर्वे का वर्क करता है उसको हम बोलते हैं सर्वेयर, और जो पूरा प्रोसेस होता है सर्वे का उसको हम बोलते हैं सर्वेइंग। तो चलिए देखते हैं हम इसके डिफिनीशन को। तो यहाँ पर हम डिफिनीशन को देख रहे हैं, quantity surveying हमारा क्या होता है, इसको हम बोलते हैं परिमाण सर्वेक्षण या मात्रा सर्वेक्षण के नाम से हम जानते हैं। तो देखिए, हम जानते हैं कि सर्वेक्षण का मतलब मापन से है, मेजरमेंट से है, जबकि परिमाण का मतलब मात्रा से है। जो क्वांटिटी हमारी होती है उसका मतलब मात्रा से है। कोई भी मटेरियल अगर आप कोई भी आइटम्स यूज़ कर रहे हैं तो उसकी मात्रा का मतलब यहाँ पर केवल नंबर से नहीं है, संख्या से नहीं है। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका Estimating में होता है यूनिट्स। यूनिट्स के बारे में अगर आपको नॉलेज नहीं है तो आप Estimating में कुछ भी नहीं कर सकते, सारे वर्क आपके बेकार हो जाते हैं। यूनिट यानी कि इकाई जो होती है, मात्रा होती है, मात्रक होती है किसी भी चीज़ की। जैसे मान लीजिए कि आप एरिया को किस में मेजरमेंट करते हैं, मीटर स्क्वायर में, और इसी प्रकार से कोई भी आपका अलग अलग ऐसे यूनिट्स होते हैं आपके, मीटर स्क्वायर, मीटर क्यूब और केजी हो गया, क्विंटल हो गया, तो ये सभी मात्रक होते हैं, यूनिट्स होते हैं। तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस है यहाँ पर यूनिट्स का। अगर यूनिट्स के बारे में आपको नॉलेज है तभी आप Estimating सही से कर पाएंगे। तो यूनिट्स के भी चैप्टर्स आपके सब्जेक्ट में है, Syllabus में है, उसको हम आगे पढ़ेंगे, अच्छे से कवर करेंगे। तो वही यहाँ पर देख सकते हैं आप, मात्रा का मतलब यानी कि जो क्वांटिटी होती है उसकी यूनिट से कुछ भी हो सकती है। जैसे मान लीजिए कोई भी मटेरियल कोई मटेरियल हम केजी में मेजर करते हैं, उसकी यूनिट जो होती है केजी में होती है, किसी की क्विंटल में होती है।
और किसी किसी का नंबर्स में होता है, ठीक है। तो इनके अलग अलग मात्रक होते हैं, तो ऐसा नहीं है कि केवल नंबर्स में जो होगा वही हमारा क्वांटिटी कहलाएगा, ऐसा नहीं है। जैसे मान लीजिए अगर कोई बुक परचेज कर रहा है, पेन परचेज कर रहा है, कुछ भी कर रहे हैं, तो हम ये नंबर में परचेज करते हैं, तो ये हमारा इसकी यूनिट हो गई नंबर। तो इसकी जो क्वांटिटी हो गई, जैसे चार बुक हम परचेज कर रहे हैं तो इसके कितने नंबर हो गए, चार नंबर में हम बुक परचेज कर रहे हैं, तो इसकी क्वांटिटी हो गई चार। ये हमारा होता है क्वांटिटी का मतलब कि किसी भी मटेरियल को हम कैसे, उसकी मात्रा कितनी है कैसे हम पता करेंगे कि जो भी हम अगर मटेरियल यूज़ कर रहे हैं सीमेंट, सैंड, एग्रीगेट या वाटर, तो कितनी मात्रा में यूज़ करना है, तो ये हमारा क्वांटिटी से पता चलता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें quantity surveying में परिशुद्धता का अंश भी महत्वपूर्ण है, ताकि निर्माण किए जाने से पूर्व बनाए गए आगणन तथा निर्माण पूर्ण हो जाने पर वास्तव में बने आगणन के बीच अधिक अंतर ना आ पाए। तो जो quantity surveying होता है, किसी आइटम्स की हम क्वांटिटी का पता लगा के उसके बाद हम एस्टीमेट तैयार करते हैं। तो एस्टीमेट हम क्यों तैयार करते हैं, क्योंकि जो भी आप वर्क स्टार्ट कर रहे हैं, कंस्ट्रक्शन वर्क स्टार्ट कर रहे हैं, तो उसके पहले आपको स्टार्ट करने से पहले एक एस्टीमेट आपके पास होना चाहिए, जिससे हम उसके लमसम में अपनी तैयारी करके रखते हैं कि टोटल कितनी कास्ट लगेगी, टोटल कितने आइटम्स की ज़रूरत है, टोटल कितने मटेरियल्स लगेंगे, तो उसी के अकॉर्डिंग हम तैयारी करके रखते हैं। अगर आपको कोई एस्टीमेट नहीं हो पता होगा, कोई अनुमान अनुमानित लागत नहीं पता होगी, तो आप उस वर्क को अच्छे से कंप्लीट नहीं कर पाएंगे, बीच में आपको वर्क को रोकना पड़ेगा। अगर मान लीजिए कास्ट आपके पास कम है और आप वर्क स्टार्ट कर दिए, तो कहीं ऐसा ना हो कि फाउंडेशन की खुदाई हुई और उतने में ही आपका जो भी कास्ट है, पूरी कास्ट आपकी वहाँ पर ख़त्म हो गई, तो आप क्या करेंगे, दोबारा से वर्क को रोकेंगे वहाँ पर, फिर आप अपनी तैयारी करेंगे और फिर काम को स्टार्ट करेंगे। तो इस प्रकार से आपका ज़्यादा टाइम का वेस्ट होता है, आपकी मनी का भी वेस्ट होगा। तो इसीलिए कोई भी वर्क स्टार्ट करने से पहले एक आपको अनुमानित लागत का पता होना चाहिए, तो इसीलिए हम Estimating करते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं quantity surveyor आपका क्या होता है, परिमाण सर्वेक्षक क्या होता है। quantity surveyor एक ऐसा तकनीकी शिक्षित मनुष्य है जो क्रमबद्ध एवं वैज्ञानिक व तार्किक रूप से विभिन्न अभियांत्रिक कार्य जो इंजीनियरिंग वर्क्स होते हैं, इसका ये मापन मानक तरीके से करते हुए विभिन्न आइटम्स की मात्राएं निकालने का कार्य आधिकारिक एवं प्राधिकृत तौर पर करता है, यानी कि ऑथराइज तौर पर ये करता है। अतः हम कह सकते हैं कि प्राकलन एवं आगणन संबंधी कार्य करने के लिए quantity surveyor का भी विशेष महत्वपूर्ण स्थान है। तो quantity surveyor की अगर हम बात करें तो quantity surveyor एक आपका टेक्निकल पर्सन होता है जो सभी इंजीनियरिंग वर्क्स का जो मापन होता है वो मानक तरीके से करते हुए जितने भी आइटम्स होते हैं उन आइटम्स की मात्राएं निकालने यानी कि क्वांटिटी निकालने का कार्य ये आधिकारिक और प्राधिकृत यानी कि ऑथराइज तौर पर ये करता है। इसलिए एक quantity surveyor का भी विशेष महत्वपूर्ण स्थान होता है जो भी हमारे Estimating जैसे वर्क होते हैं उसको करने के लिए। तो इस प्रकार से ये quantity surveyor क्या है और quantity surveying क्या है, इसमें आपको डिफरेंस पता चल गया, इसके डिफिनीशन पता चल गए।
इसके इम्पोर्टेंस की बात करें तो इम्पोर्टेंस आपको बता दिया गया है कि इसी से हम क्या करते हैं, quantity surveying करके हम एस्टीमेट तैयार करते हैं। तो एस्टीमेट बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, कोई भी वर्क स्टार्ट करने से पहले आपको एक अनुमानित लागत का पता होना ज़रूरी होता है। आगे हम देख लेते हैं कुछ टॉपिक आपके इंपॉर्टेंट हैं जो नेक्स्ट चैप्टर में यूज होंगे, तो इसको पहले से जानना ज़रूरी है। देखिए डिफिनीशन ऑफ एस्टीमेट, एस्टीमेट की क्या परिभाषा है, आगणन या प्राकलन इसको हम बोलते हैं हिंदी में, तो ये हमारा क्या होता है। Civil Engineering की वह शाखा जिसके अंतर्गत विभिन्न निर्माण कार्यों पर होने वाले व्यय तथा सामग्रियों की मात्रा व श्रमिकों की संख्या का पूर्व अनुमान नक्शा देखकर कैलकुलेशन व कंप्यूटेशन की मदद से लगाया जाता है, यही हमारा आगणन या प्राकलन कहलाता है। तो जो Civil Engineering की शाखा होती है, जो Civil Engineering की शाखा होती है, इसके अंतर्गत जो आपके अलग अलग वर्क्स होते हैं उस वर्क्स में कितने कितना व्यय होने वाला है, कितनी सामग्रियों की मात्रा लगने वाली है, कितने श्रमिकों की संख्या लगेगी, तो इसका हम पूर्व अनुमान लगाते हैं। क्या देखकर, नक्शा देखकर, इसका कैलकुलेशन करके, उसकी गणना करके वहाँ से हम पता लगाते हैं। यही हमारा आगणन या प्राकलन या एस्टीमेट कहलाता है कि पूर्वानुमान लगाना, यानी कि पहले से आकलन करना कि जो भी हमारे आइटम्स लग रहे हैं, जो भी मजदूर लग रहे हैं, जो भी हमारी कॉस्ट लग रही है, उस कोई भी वर्क हम कर रहे हैं तो, तो उस पर कितना लगेगा। उसके पहले जब कंप्लीट हो जाता है आपका वर्क तो उसके बाद अगर हम उसकी कास्ट निकालते हैं तो उसमें जो पहले हम अनुमान लगाए थे और जो बाद में हम निकाल रहे थे तो उसमें ज़्यादा डिफरेंस नहीं आता है। नेक्स्ट हम देखते हैं सभी आवश्यक मदों यानी कि जो भी आइटम्स होते हैं निर्माण से संबंधित, उनकी क्वांटिटी का पूर्व अनुमान यानी कि Estimating तथा मदों की क्वांटिटी यानी कि आइटम्स की क्वांटिटी को वर्तमान दरों से गुणा करके अनुमानित लागत का पता लगाना कॉस्टिंग कहलाता है। तो एक टर्म आपका है कॉस्टिंग जो भी इम्पोर्टेंट है। तो कॉस्टिंग आपका क्या होता है, जो भी हमारे आ, कोई भी आइटम्स है निर्माण कार्य से संबंधित, तो उनकी क्वांटिटी का तो हम पता लगा लिए। जैसे लीजिए ब्रिक्स अगर हम यूज़ कर रहे हैं या फिर सीमेंट यूज़ कर रहे हैं, सैंड यूज़ कर रहे हैं, तो जैसे 10 केजी सीमेंट आपका यूज़ होना है तो 10 केजी क्या हो गई, सीमेंट की क्वांटिटी हो गई। अगर 1 केजी का रेट हमको पता है, जो रेट हमको पता होता है वो पर यूनिट पता होता है, तो पर यूनिट के रेट से हम टोटल क्वान्टिटी में जब मल्टीप्लाई करते हैं तो हमको कॉस्ट मिल जाती है। तो ये हमारा कहलाता है टोटल जो हमारी कॉस्ट होती है, उनकी लागत होती है, वो हमको पता चल जाती है। तो क्वांटिटी अगर मान लीजिए 10 केजी आप सीमेंट यूज़ करना है और 1 केजी सीमेंट का मूल्य आपका 100 रुपये है, ठीक है, 1 केजी सीमेंट का मूल्य अगर हम बात करें 100 रुपये, जो उनकी वर्तमान में रेट होगी पर यूनिट, वही हम उसी से मल्टीप्लाई करेंगे। तो 1 केजी का हमको रेट पता है और टोटल 10 केजी हमको चाहिए, तो टोटल क्वांटिटी में हम 1 केजी के रेट से मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ पर जो आएगा आपका 1000 रुपये, ये हमारा हो जाएगा टोटल कास्ट, जो इनकी लागत लगेगी, टोटल लागत हमको यहाँ पर पता चल गई। तो ये हमारा होता है कॉस्टिंग। तो ये हमारे हो गए कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपके फर्स्ट चैप्टर के थे। इसी तरीके से हम और भी जो चैप्टर है उसको कंप्लीट करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट चैप्टर को कंप्लीट करने वाले हैं और उसमें कुछ टेक्निकल टर्म हमारे मिलेंगे और जो भी Estimating का प्रोसेस है उसको भी हम सीखेंगे। तो ऐसे ही वीडियोज़ के लिए आप चैनल पर बने रहें और इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।